Audio Jungle.
जनाब, आपको बहुत सारे यूट्यूबर पहले भी मिले होंगे और बहुत सारे यूट्यूबर आपको मेरे से बाद में मिलेंगे, लेकिन मैं आपको दिल से प्यार करता हूं और इसी कारण मैं आज आपके लिए लिख रहा हूं वीडियो जो आपने कहा था कि प्लीज़ गैरी जी वीडियो बनाइए कि malta में या किसी यूरोप कंट्री में, चाहे पोलैंड में, पुर्तगाल में, कैसे covering letter और CV बनाते हैं, और प्लीज़ धीरे धीरे बोलना और हमें समझाना एज ए फैमिली मेंबर कि हम लोग किस तरह covering letter बना सकते हैं और इवन CV बना सकते हैं, ताकि हम लोग भी मेरी तरह अपने माँ बाप के सपने पूरे कर सको एज ए मिडिल क्लास बच्चे। तो डरिए मत, आपके कहने पर मैं वीडियो लेकर आया हूं, लेकिन आपने एक प्रॉमिस करना है, जिस तरह लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया था, आपने ये नहीं सुना लोग आपके बारे में क्या कहते हैं, आपने मेहनत करनी और मुझे पूरा पता है दिल से एज ए फैमिली मेंबर कि आप मेहनत करो, चाहे आप लड़का हो चाहे लड़की हो, मैं आपसे दिल से प्यार करता हूँ और यही दुआ करता हूँ कि प्लीज़ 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 आपके सपने भी विदेश में पूरे हो सके। आपको बताना एक चीज़ और चाहूँगा आज के वीडियो से पहले कि मैं एक सॉलिसिटर जो होते हैं, जो वकील होते हैं इमिग्रेशन, उनको अपने दूसरे चैनल garry tv पर लेकर आ रहा हूँ। मेरा एक और चैनल है UK के लिए जिसका नाम है garry tv, जिसका लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कर लो। आप खुद देखना, वो आदमी बताएगा आपको किस तरह आप UK में पीआर ले सकते हो, इवन कि आपके पास इतनी क्वालिफिकेशंस नहीं है। तो जो बच्चे मेरा वीडियो देख रहे हैं, जो UK सेट होना चाहते हैं, तो प्लीज़ garry tv को सब्सक्राइब कर लीजिए और वहां पर आप खुद देखना कि एक सॉलिसिटर बता रहा है कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कि आप किस तरह UK में सेट हो सकते हैं अगर आप आगे UK में रहना चाहते हो। चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक पर। पर आपको बता रहा था मैंने खुद malta विजिट किया है, पता आपको 3-4 महीने में malta गया था। वहां पर लोग बताते हैं जो लो स्किल्ड है और मीडियम स्किल्ड लोग हैं वो बड़े इजीली कमाते हैं 1.5 लाख से 2 लाख। जी हाँ, मैं क्लीनर से मिला था, वीडियो आपने देखी, 2 लाख कमाते हैं। बिल्डर भी 2 टू 3 लाख कमाते हैं, जो कोच ड्राइवर है वो भी 2 टू 2.5 लाख कमाते हैं, हाउस कीपर भी 2 लाख के करीब कमाते हैं। पर जो लोग आपको ये कहते हैं कि आप, आप पैसा नहीं कमा सकते, वो आपसे जेलस फील करते हैं और वो नहीं चाहते कि आगे जाकर आप विदेशों में अपने माँ बाप के सपने पूरे कर सको। पर डरने की बात नहीं, आपको पहले बताया है मैंने कि 185 एजेंसीज हैं, उसका लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में फिर एक बार दे दूंगा, आज फिर दूंगा। खुद जाना, पीडीएफ फाइल खोलना और हो सके अपना CV covering letter उन सारी एजेंसीज को भेजो, क्योंकि मुझे पता है कि आप ऑनलाइन जॉब नहीं अप्लाई कर सकते। ऑनलाइन जॉब अप्लाई करने के लिए malta के लिए आपको malta का सिम चाहिए और without Malta SIM you can't register yourself to online in job portals. But अगर कोई आपका दोस्त malta में ऑलरेडी काम कर रहा है, वो चाहे तो अपना आपको सिम दे सकता है और वो रजिस्टर हो सकते हैं। पर ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जो दूसरों की मदद कर, बुरा मत मानना, अपना समझ के कह रहा हूँ। तो डरना नहीं है आपने, आप छोड़िए इस बात को। अगर आप जॉब साइट पर नहीं अप्लाई कर सकते, आप अपना covering letter CV बनाइए और आप फ्री ऑफ कॉस्ट आप malta में वर्क परमिट अप्लाई कर सकते हैं जब आपके पास जॉब ऑफर आती है। आपको पता है कि malta में सेटल होने के लिए एक जॉब ऑफर चाहिए, मुझे पक्का पता है जॉब ऑफर आपको आ जाएगी जब आप एक अच्छा CV और covering letter बनाओगे और अप्लाई करोगे इन 185 एजेंसी को। हो सके लैपटॉप से अप्लाई कीजिए। क्या करना बड़ा फोन यार, सब लोग बोलते हैं हमें बड़ा फोन चाहिए, what why you want a बड़ा फोन।
बड़े फ़ोन से कुछ नहीं, इससे अच्छा आप लैपटॉप ले लो, ई एम आई पर लैपटॉप ले लो इंडिया में या पाकिस्तान से, और उस पर दिल खोल कर रोज अप्लाई करो। बच्चे बोलते हैं महीने बाद सर हम थक गए अप्लाई, अरे छः महीने अप्लाई करो, साल करो, कभी ना कभी तो अप्लाई आएगा ना। अगर लाखों एजेंट को देने से अच्छा है आप खुद अप्लाई करो। अगर आपको जॉब ऑफर मिल गई ना, मैं प्रॉमिस करता हूँ आपको एज ए फैमिली मेंबर और एज ए आपका दोस्त जो आपको बहुत ज़्यादा प्यार करता है, जनाब जी आप सोच में से दिल से दिल का प्यार है, तो आपको malta जो एम्प्लॉयर है जो जिसके आप काम करोगे वो आपको खुद वर्क अप्लाई कर दे। उसके लिए आपको कुछ पैसा खर्चना नहीं पड़ेगा, सिर्फ देनी पड़ेगी जो आपने वी एफ एस फीस देनी है जो पाँच या छः हज़ार रुपये इंडियन रुपीज़। तो गाइस प्लीज़ जॉब ऑफर ढूंढिए, बाकी सारा काम आपका एम्प्लॉयर कर देगा malta में, आपको एजेंट को एक पैसा भी नहीं देना पड़ेगा। चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक पर। पर जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम गैरी है, मैं UK अठारह साल से रह रहा हूँ और बहुत सारे वीडियो बनाता हूँ जो आप जैसे बच्चे हैं, जो मेरे भाई हैं, जो मेरे चाहने वाले हैं, ताकि आपके सपने विदेश में पूरे हो सके। और सबका रिप्लाई करता हूँ इंस्टाग्राम पर, पर बता देता हूँ ना तो मैं सॉलिसिटर हूँ और ना एजेंट हूँ। अगर आप मेरे से वीज़ा का क्वेश्चन पूछोगे मैं आपका रिप्लाई नहीं करूँगा। अपार्ट फ्रॉम वीज़ा अगर आप मुझसे पूछे जॉब कैसे अप्लाई करते हैं या कैसे सेट होते हैं वहाँ पर, वो रिप्लाई कर दूंगा as general life about anything about in abroad, but no visa questions because I am not solicitor और I am not agent. मैं यहाँ पर हेल्प कर रहा हूँ एज ए ह्यूमन ग्राउंड जितनी मुझसे होती है एक इंसानियत के तौर पर। चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक पर। आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, डरिए मत, जो मैं आपको कवर लेटर दिखा रहा हूँ या CV दिखा रहा हूँ, कोशिश करूँगा उसको ऐड करूँगा अपने जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप खुद जाकर पढ़ना। अगर वर्ड ज़्यादा तो केवल आप पूरा ऐड नहीं कर पाओगे, डरना मत, लिंक दूंगा, आप इन वेबसाइट पर जाना। मैंने खुद इन वेबसाइट से लिया दोनों कवर लेटर और CV जो सैंपल है, वहाँ जाकर खुद देखना। जो CV और covering letter वो मैंने बनाया क्लीनर के लिए, डरना मत, आप ऐसे बिल्डर के लिए बना सकते हो, प्लम्बर के लिए, इलेक्ट्रिशियन, और सेम वेबसाइट वहाँ सर्च कीजिए और ऐसा CV आप अपने दूसरे स्किल के भी बना सकते हो, तो आपने डरना बिल्कुल नहीं है। चलिए बात करते हैं covering letter पर, जैसे मैंने बनाया है, dear mister Johnson, I would like to apply for the open cleaner job in Holiday Inn's housekeeping department. I have a three year of experience working with the Merry Maids as a cleaner and known I have the abilities to be successful. In addition to my experience, I have my high school diploma and bilingual in Hindi and English. इसमें वो ये कह रहा है जॉनसन से कि मैं आपके जो हॉलीडे इन जो होटल है वहाँ पर हाउसिंग कीपिंग का काम करना चाहता हूँ और मेरे पास सक्सेसफुल मेरे पास वो स्किल्स हैं और मेरे पास इंग्लिश और मुझे हिंदी आती है। उसके आगे वो ये कहना चाह रहा, I have always wanted to work as a hotel cleaner. I have a good knowledge of proper cleaning and sanitation and understand the importance of maintaining a clean environment. I am hard working, efficient and able to complete all tasks required on daily basis. यहाँ वो कह रहा है कि मेरे पास वो सारी स्किल्स हैं जो आप क्लीनर के लिए चाहिए, मैं डेली टू डेली जॉब कर सकता हूँ, बहुत हार्ड वर्किंग हूँ और सारे टास्क कंप्लीट करता हूँ टाइम पर। बहुत अच्छा है covering letter. I have extensive knowledge of all cleaning supplies, equipment and known how to keep track of supplies that need order. I work well as a part of a team, understand how to remove all sort of stains from carpet, walls and lines. I take pride in my work, enjoy leaving rooms spotless and in order. यहाँ वो ये कहना चाह रहा है, देखिए आपको CV कवर लेटर मतलब आपको यहाँ पर अपना बेचना है। वो यहाँ पर ये कह रहा है कि मेरे इतना एक्सपीरियंस एज ए क्लीनर का कि मुझे पता होता है कि कब सप्लाईज जो होते हैं, जो बॉटल्स होती है क्लीनिंग की खत्म होगी, कब उनको ऑर्डर करना है। जब मैं पूरा कमरा छोड़ता हूँ पूरी तरह क्लीन कर देता हूँ और जो सारा गंद होता है कारपेट से, वॉल से, वो सारा दूर कर देता हूँ। I would really enjoy working at Holiday Inn as a cleaner in housekeeping department. I would like to know how soon we can meet for any person interview so I can learn more about the job. Please call me to schedule soon. Sincerely, A. Sharma. कितना अच्छा कवर लेटर है, दो तीन पैराग्राफ का है, इवन हाफ पेज का है, और बताया गया कि वो क्यों हॉलीडे इन होटल अप्लाई करना चाहता है एज ए हाउसकीपर। उसने बताया गया है कि ये ये उसकी ड्यूटी है एज ए क्लीनर की। तो गाइस प्लीज़ डरना मत, आप भी कवर लेटर सिंपल सा बनाओ, तीन चार पैराग्राफ बनाओ और प्लीज़ आप लर्न कर लोगे। अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए, गूगल है ना यार, गूगल सर्च करो, आपको CV मिल जाएगा और इवन कवर लेटर मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं आज के सैंपल CV के बारे में। भाई कई बार क्या होता है कि आप देख नहीं पाओगे मोबाइल पर इसकी फोटोग्राफ जो मैं दिखा रहा CV, क्योंकि आपका मोबाइल का रेजोल्यूशन है ना वो डिफरेंट पर होता है। तो अगर नहीं देख पा, डरना नहीं, आप सुन लीजिए और जो सैंपल CV का कोशिश करूंगा वीडियो डिस्क्रिप्शन डालूंगा, अगर नहीं हुआ तो लिंक दूंगा, तो आपको जाकर वहां देख लेना। सैंपल CV सबसे ऊपर आता है, जैसा आप देख सकते हैं, नाम, स्ट्रीट, टाउन, पोस्ट कोड, हो सके मोबाइल फोन जरूर देना और व्हाट्सएप नंबर देना। पर्सनल प्रोफाइल में आएगा, बताना है कि आपको इंट्रोड्यूस करना है थ्री और फोर सेंटेंस में, क्यों आप, आप फुल टाइम काम करना चाहते हो और की स्किल्स आपको डालनी है कि आप वहां पर क्यों काम करना चाहते हो। जैसे क्लीनर है, आपके पास हार्ड वर्किंग हो, एज पार्ट ऑफ टीम हो, आप हाउस कीपिंग कर सकते हो, आप स्पॉटलेस क्लीनिंग करते हो, कस्टमर सर्विस है, आपको सारी चीजें लिखनी पड़ेगी। पर्सनल प्रोफाइल में सिर्फ तीन चार सेंटेंस का होगा। उसका एग्जाम्पल मैं नीचे देना चाहूंगा। I am hard working reliable individual with excellent attention to details. I am three year working as a cleaner. I am looking for a full time role. I have full clean UK driving licence and DBS check. ये एग्जाम्पल है तीन चार लाइन के पास। प्रोफाइल इतना ही होना चाहिए। वर्क हिस्ट्री में आपको क्या दिखाना है कि आपने क्या क्या काम किया है वहां पर, आपका job title, name employer, location, month and year started, और अगर आपने खत्म कर दिया तो डेट डालनी कि आपने खत्म कर दिया, नहीं तो लिखोगे ऑन गोइंग। उसमें क्या डालना है आपको, briefly list the duties you had, skill you learn while working there, choose skills और quality that the employer has listed in their job description. वो स्किल ऐड करनी, जैसे कोई जॉब डिस्क्रिप्शन देखते हो जो उसको चाहिए, आप सारी जॉब डिस्क्रिप्शन में जो है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो थोड़ी सी अपनी CV में डाल सकते हो। इससे आपको इंटरव्यू चांसेस ज्यादा आते हैं। आपको अपना CV टेलर करना है एज पर जॉब डिस्क्रिप्शन जो आप जॉब अप्लाई करते हो। अगर नहीं भी करो, डरने की बात है, फिर वही सेम सेम भेज सकते हो, बाकी आपकी किस्मत है, आपको इंटरव्यू आ जाएगी। तो इसमें एग्जाम्पल है, क्लीनर दिया, नोटिंगम हाई स्कूल दिया, नोटिंगम मतलब शहर बताया, UK में है, और फरवरी दो हज़ार सत्रह से लेकर आज तक वो काम कर रहा है। अब ड्यूटीज कौन सी लिखी इसने, ध्यान से देखिए। Duties include vacuum the floor, cleaning walls and windows, cleaning and restocking the bathroom, weekly classroom cleans, stock takes and ordering products. ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी है जब वो क्लीनर काम करता था एक स्कूल में। और गाइस प्लीज प्लीज इंग्लिश का डरना मत, इंग्लिश आप उनको पता है फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, एज लॉन्ग आप स्पीक कर लोगे इंग्लिश में इंटरव्यू में, वो आपको ले लेंगे। वो आपकी इंग्लिश चेक नहीं करें, वहाँ पर चेक करें आप हार्डवर्क, क्योंकि क्लीनर की जॉब के इंग्लिश नहीं चाहिए, यहाँ चाहिए हार्डवर्क। तो डरना नहीं कि मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, मेरी एज इतनी, UK में, अब्रॉड में, यूरोप में एज और इंग्लिश इतनी मैटर नहीं करती है, मैटर करता है आपका हार्डवर्क। आप क्या करना है उसने बताया, आप टिप्स मैं आपको दूंगा, आपने क्या इंक्लूड करना है। Try to include your work history for the last 5 years. If, if you have limited work experience, do not worry, it will explain by education history. If you have recently moved to the country, it's okay to include employment in other countries. There is a more evidence on work and education history in our articles. अगर आप फ्रेशर डरना नहीं, फिर आपको क्या करना पड़ेगा, फ्रेशर आपको एजुकेशन का ज़्यादा दिखाना पड़ेगा, ब्ला ब्ला मैं यहाँ पढ़ाई की, वो समझ आएंगे आपके CV से कि लड़का पढ़ा लिखा है, जैसे स्टडी की, इसका इसमें बहुत एक्सपीरियंस नहीं है, तो फ्रेशर को डरने की बात नहीं है। Any previous job you have as a cleaner or other roles within the facility management sector will be useful to include here, as a lot of the skills will be relevant. If you have recently left education or not new to this type of work, try to include any jobs you have had that will highlight the skills the employer is looking for. For example, if you have worked in hospitality, your job may have involved cleaning tables, bathroom, customer areas, and ordering cleaning products, which are skill employer will looking for. ये आपको देखना है सी में कि जो आपका एम्प्लॉयर जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी देख रहा है, मानते हैं malta में आप जॉब ढूंढ रहे हो एज ए क्लीनर की, आपको पता है कि वो आपको जॉब मिल सकती है, आपका फ्रेंड काम कर रहा है, उसने आपका रेफरेंस दिया हुआ है, तो आपको CV में वो सारी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी डालनी है जो उस जॉब में रिक्वायरमेंट है as per your demand of your new role. Employer वही चीज़ देखा, यार क्लीनिंग की जॉब में क्या टेबल साफ करना है, प्रोडक्ट ऑर्डर करने, कस्टमर के लुक आफ्टर करना है, स्पॉटलेस की क्लीनिंग करनी, ये सब ऐड कर लो। अब एजुकेशन हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। एजुकेशन हिस्ट्री भी आप डालोगे। In education history there is chance to show any related training you have completed, what skill you have learned from your courses as well as general education subject you have passed. As you get more work experience, this section will become shorter as your work history becomes more relevant and more recent. There are no set of qualification or education subjects needed for this type of work as you will receive training on the job. However, any course such as health and safety or COSH would help your application. Name of course लिखो, qualification लिखो, name of training center लिखो और education center लिखो, dates लिखो, your attendance or you complete the course. Explain briefly the training certificate relevant to the job you are applying to. What did they learn that is relevant to the job. First example दिए, first aid at work British Red Cross Centre से किया, नोटिंघम से। फर्स्ट एड होता है जो लोग आपको चोट लगती है तो आपको सांस देते हैं, पता होगा आपको। कॉश होता है जो बताते हैं कि जैसे कोई पानी गंदा है आपके क्लिनिक का, उसको कैसे डिस्पोज करना है विदाउट अफेक्टिंग एनी इन्वायरमेंट। अगर आपका उसकी स्पेशल ट्रेनिंग है आप दिखा सकते हो, अगर नहीं है तो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, Nepal से वो कोर्स कर लो, इससे आपके CV को बूस्ट अप मिले। अब लास्ट में स्किल्स दिखानी है जो आपके स्पेशल स्किल्स हैं, जैसे क्लीनिंग के लिए क्या चाहिए, मेरे उसको टीम वर्क है, गुड कम्युनिकेशन स्किल्स है, मैं फ्लेक्सिबल आवर हूँ, मैं ओवर टाइम कर सकता हूँ, I am very easy going person है, I can work under supervision, I can work my own number. सारी स्किल्स लिख दो। स्किल्स लिख दोगे इससे इनको लगेगा कि आदमी बिल्कुल फिट बैठ रहा है इस जॉब के लिए। बस स्किल्स चार पांच ही आपने डालनी है। उसके बाद लास्ट में डालना रेफरेंसेस। रेफरेंसेस में क्या है, फर्स्ट एंड लास्ट टाइम, और लिख सकते हैं रेफरेंसेस अपॉन रिक्वेस्ट। जब आपको इंटरव्यू स्टेज आएगी उसके बाद आप रेफरेंसेस दे सकते हैं। रेफरेंसेस दो लोग के देने होते हैं, एक आपका फ्रेंड जैसे एज ए पर्सनल रेफरेंस जो malta में किसी कंट्री में काम कर रहा है, और एक अपने ट्यूटर से ले सकते हो या पड़ोसी से ले सकते हो, और अगर आप कहीं काम कर रहे हो तो उस एम्प्लॉयर से भी ले सकते हो। तो ये है सिंपल सा CV. क्या रिकैप करते हैं, पहले आप क्या डालना है, आपने इंट्रोडक्शन डालनी है, जो पर्सनल एक्सपीरियंस आपका पास है, प्रोफेशनल कोर्सेज दिखाने हैं अगर आपके पास कोई प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, फिर आपने वर्क एक्सपीरियंस दिखाना अगर है, फिर एजुकेशन एक्सपीरियंस दिखाना है, फिर कोई सर्टन स्किल्स दिखाना जो आपके स्किल्स हैं, जैसे कॉश है, फर्स्ट एड है, जहाँ आपने कोई ट्रेनिंग ली, टीम वर्क के लिए, कम्युनिकेशन स्किल्स की, वो दिखाना है। फिर आपने लास्ट में रेफरेंसेस दे देने। दो पेज का CV बनता है यूरोप के लिए। मेरे दोस्त, मेरे चैनल पर पच्चीस हज़ार में से एक लड़का जॉब ले गया malta में, सऊदी अरब में काम कर, मैं झूठ नहीं बोलूँगा कि मैंने उसकी हेल्प की, बस मेरे वीडियो ने उसको मोटिवेट किया है और बताया जॉब कैसे अप्लाई करते हैं, और वो लड़के तीन महीने जॉब मिल गई है। अगर उसको मिल गई ईशान को, तो आपको मिल जाएगी। इसके लिए आपको हमें प्रॉमिस करना पड़ेगा कि आप ये दिल से प्यार करोगे। हो सके इंस्टाग्राम पर आ जाओ यार, इंस्टाग्राम एक फ्री आईडी है, वो आप खुद देखोगे, लोग बताते हैं उनको जॉब मिल गई है, पार्ट टाइम मिल गई है, वीज़ा मिल गया, आपको इतनी मोटिवेशन मिल गई। लोगों की स्टोरीज आती है, मेरी नहीं आती। मेरी आईडी है रियल गैरी कुमार। अरे यार एक आईडी नहीं बना सकते, वो बना लो। चैनल को सब्सक्राइब करो यार, इतने लोगों को अपने दोस्त बनाया, मुझे भी अपनी लाइफ का एक पार्ट बना लो, मैं आपकी जरूर आगे जाकर हेल्प करूंगा एज ए फैमिली मेम्बर जितनी मुझसे होती है। On the mean time guys, डरना मत। आपने मुझे ऑलरेडी रिक्वेस्ट की पोलैंड में जॉब कैसे ढूंढते हैं, उसका वीडियो बनेगा अगला। अगर आपके मन में कोई और भी कंट्री है, मैंने अभी तीन कंट्री टच की है, पोलैंड, पुर्तगाल और malta, प्लीज़ बताइए। और हो सके तो नेक्स्ट ट्यूसडे वेडनेसडे को गैरी UK जो, जो मेरा चैनल UK का है garry tv, उस पर आ जाना। आप देखना UK में कैसे आप न्यू बॉर्न बेबी पर या स्टूडेंट वीज़ा पर आते हैं और कैसे डिफरेंट वे है UK आप सेटल हो सकते हो, एज लॉन्ग एज आप UK के साथ लॉ फॉलो करते हैं और उनकी गाइडेंस फॉलो करते हैं यूके वी आई की। तो ऐसा हो सके तो उस सॉलिसिटर का वीडियो जरूर देखना, दो दो पार्ट में आएगा और वीडियो बहुत जल्दी लेकर आऊँगा ताकि आपके सपने भी मिडिल क्लास इस कंट्री में पूरे हो सके, चाहे वो malta है, चाहे वो UK है, चाहे वो किसी पार्ट ऑफ वर्ल्ड के लिए। Thanks very much watching my this video. मैं दिल से आपको प्यार करता हूँ और thanks बोलता हूँ, आप इतने अच्छे नाइस कमेंट लिखते हो और मुझे खुश करते हो कि गैरी सर आप जैसा मोटिवेटर हमने नहीं देखा है, हम आपको दिल से प्यार करते हैं। इवन कि लड़के भी कहते हैं कि मुझे प्यार करते हैं, मैं सबको प्यार करता हूँ, एज ए फैमिली मेम्बर प्यार करता हूँ। तो गाइस प्लीज़ डरना मत। On the mean time please stay safe and happy. अब जहाँ रहे खुश रहे, आबाद रहे और मेरे एक नए वीडियो की वेट करें। तब तक अलविदा दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मेरा रिमोट चैनल का आपके हाथ में। इंस्टाग्राम पर आज दोस्ती कर लीजिए life time I D real Garry Kumar. And thanks very much watching this video and I love you all.